दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पर। हम आज बात करेंगे झारखंड लोक सेवा आयोग रांची द्वारा विज्ञापित झारखंड संयुक्त असैनिक सेवा प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के विषय में। ये विज्ञापन संख्या एक बटे दो हज़ार चौबीस है। झारखंड संयुक्त असैनिक सेवा परीक्षा 2023 के माध्यम से झारखंड राज्य सरकार के विभिन्न विभागों के सेवा संवर्गों के लिए राज्य सरकार से प्राप्त रिक्तियों के आधार पर भारतीय नागरिकों से प्रारंभिक परीक्षा हेतु ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं। इसमें जो है पदों का विवरण जो है निम्नवार है। इसमें डिप्टी कलेक्टर के कुल 207 पद हैं, जिसमें आठ अठासी पद अनारक्षित हैं, सत्तावन अन्य श्रेणीवार हैं। आप इसको देख सकते हैं। इसके बाद पुलिस उपाधीक्षक के 35 पद हैं। राज्य कर पदाधिकारी वाणिज्य कर जो जीएसटी, राज्य जीएसटी के अंतर्गत आते हैं, उसके छप्पन पद हैं। काराधीक्षक जेल सुपरिटेंडेंट जो गृह विभाग और आपदा प्रबंधन विभाग के अंतर्गत आता है, इसके दो पद हैं। झारखंड शिक्षा सेवा श्रेणी द्वितीय मूल कोटि स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के तहत दस पद हैं। जिला समादेष्टा गृह कारा आपदा प्रबंधन विभाग के अंतर्गत एक पद है। सहायक निबंधक कृषि पशुपालन एवं सहकारिता विभाग, सहकारिता विभाग के अंतर्गत आठ पद हैं। श्रम अधीक्षक श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग के चौदह पद हैं। प्रोबेशन अधिकारी गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग के अंतर्गत छह पद हैं। निरीक्षक उत्पाद उत्पाद एवं मध्य निदेश के अंतर्गत तीन पद हैं। इस प्रकार कुल 342 पदों के लिए ये परीक्षा आयोजित की जानी है। तो स्टेट सिविल सर्विसेज और यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन जो इंडियन सिविल सर्विसेज है, उसकी तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों के लिए ये एक बड़ा अवसर है। इसमें शैक्षिक योग्यता जो है वो ग्रेजुएशन है। ये वेतन वेतनमान वेतनमान अपुनरीक्षित वेतनमान जो है वो आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे होंगे। उम्र की जो गणना की गई है वो कुछ इस प्रकार है कि जो कार्मिक प्रशासनिक सुधार एवं राजभाषा विभाग के संकल्प संख्या 506 दिनांक 25 एक चौबीस के आलोक में संयुक्त असैनिक सेवा प्रतियोगिता परीक्षा 2023 में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों के लिए अधिकतम उम्र की गणना, अधिकतम उम्र की गणना एक आठ दो हज़ार सत्रह व न्यूनतम की गणना एक आठ दो हज़ार चौबीस के आधार पर की जाएगी। सभी कोटि के अभ्यर्थियों के लिए आयु सीमा का उपरोक्त कट ऑफ तिथि के छूट का प्रावधान मात्र केवल झारखंड संयुक्त असैनिक प्रतियोगिता परीक्षा तेईस के लिए मान्य होगा। उम्र सीमा इसमें जो a candidate should have completed the minimum age of twenty one, the upper age limit for unreserved category is thirty five. और ये आपकी स्क्रीन पर है। Extremely backward class thirty seven, female unreserved extremely अलग अलग कैटेगरियों के लिए सैंतीस, अड़तीस, चालीस साल की उम्र है।
इस प्रकार से उम्र का एक है। नंबर ऑफ़ अटेम्प्ट के बारे में कहा है कि there shall not be limited on the number of attempt, कोई लिमिट नहीं है। अगर आप आयुष वय वर्ग में आते हैं तो आप इस परीक्षा में सम्मिलित हो सकते हैं। आरक्षण का लाभ झारखंड के निवासियों को भी मिलेगा, उनके लिए भी निःशक्तता का लाभ, खेलकूद कोटा के आरक्षण, चिकित्सकीय जाँच दे रखी है इसमें। इसमें कुछ डिप्टी एसपी और डिस्ट्रिक्ट कमांडेंट के लिए चिकित्सकीय मापदंड हैं जो आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। तो जो व्यक्ति इन पदों को अपनी वरीयता में लाना चाहते हैं वो इन मानकों को देख लें। इस परीक्षा के प्लान के बारे में बताया कि इसमें एक प्रीलिम्स परीक्षा होगी जिसमें ऑब्जेक्टिव टाइप की परीक्षा होगी। तत्पश्चात जो उसमें पास होंगे उनके लिए एक मुख्य परीक्षा होगी और उसके बाद एक इंटरव्यू कराया जाएगा। प्रीलिम्स में दो पेपर होंगे, general study one, general study two, दो दो घंटे के होंगे, हिंदी अंग्रेजी में मुद्रित होंगे। मुख्य परीक्षा में लगभग छः पेपर होंगे। मुख्य परीक्षा में क्राइटेरिया भी निर्धारित किया गया है कि क्वालिफाइंग चालीस परसेंट क्वालिफाइंग है जनरल कैटेगरी के लिए, बाकी अन्य श्रेणियों के लिए अलग-अलग मानक निर्धारित किए गए हैं। अगले वीडियो में मैं आपके लिए प्रीलिम्स और मेंस के सिलेबस से संबंधित एक वीडियो लेके आऊँगा। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर ये आपको पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और करें, जिससे कि अन्य वीडियो डालने हेतु मैं उत्साहित हो सकूँ। धन्यवाद।